नमस्कार, मैं Arpit Suman, असिस्टेंट प्रोफेसर, महिला कॉलेज चाईबासा। आज मैं B.Ed. Sem-4 के लिए ऑप्शनल पेपर के अंतर्गत टेलरिंग लेकर आई हूँ, जिसमें हम देखेंगे machine parts and their maintenance part 5। इसके पहले हम लोगों ने इससे संबंधित 4 वीडियो देखा है। आज के वीडियो में हम सिलाई मशीन की देखभाल के बारे में जानेंगे। सिलाई मशीन की देखभाल। किसी भी सिलाई मशीन से तभी ठीक काम लिया जा सकता है जब उसकी ठीक से देखभाल की जाए, नियमित सफाई और रखरखाव का ध्यान रखा जाए, उसे समय-समय पर तेल देकर कभी-कभी विशेष सफाई से सही देखभाल की जा सकती है। इस तरह मशीन न केवल आराम से चलेगी, अच्छा काम देगी और उसकी आयु भी बढ़ेगी और आपको बार-बार मरम्मत की परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। यदि सिलाई मशीन की समय पर सफाई ना की जाए और उसे तेल ना देकर उससे ऐसे ही काम लिया जाता रहे तो उसके पुर्जे जल्दी घिस जाएँगे, यानी कि उसके पार्ट्स जो हैं वो जल्दी घिस जाएँगे, वह भारी चलेगी और आवाज़ भी देने लगेगी। इसलिए यदि आप सिलाई मशीन से प्रतिदिन काम लेती हैं तो उसे सप्ताह में एक बार अवश्य साफ करके तेल दें, अन्यथा समय-समय पर सफाई करती रहें। सिलाई मशीन को अच्छा रखने के लिए सफाई के साथ-साथ निम्न बातों पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए या कहें निम्नलिखित सावधानियां बरतनी चाहिए। सिलाई मशीन को हमेशा लकड़ी की पटरी पर या जमीन से कुछ ऊंचे स्थान पर रखें ताकि उसमें सील ना लगे। हमेशा काम करने के बाद मशीन को ढक्कन से या ढक्कन के अभाव में कपड़े से ढककर रखें ताकि उसे धूल मिट्टी से बचाया जा सके। यदि घर में छोटे बच्चे हैं तो सिलाई मशीन को बच्चों से बचाकर सुरक्षित जगह पर रखें। सिलाई खत्म होने के बाद फ्लाई व्हील को ढीला करके फुट के नीचे कपड़े का कोई टुकड़ा रखें और प्रेशर फुट को नीचे कर दें ताकि नीचे के दानों में धूल मिट्टी ना जाए। जब सिलाई ना करनी हो तो कभी भी सुई में धागा डालकर ना रखें। मशीन को ढक्कन से बंद करते समय हैंडल की पेंच को ढीला करें। ऐसा ना करने से ढक्कन ठीक फिट नहीं होगा और मशीन गंदी होती रहेगी। यानी कि जब सिलाई मशीन में कोई काम ना हो और उसे ढक्कन लगाना हो तो हैंडल की पेंच को ढीला करना होगा, क्योंकि यदि हम हैंडल की पेंच को ढीला नहीं करेंगे तो ढक्कन ठीक से फिट नहीं बैठेगा। पैर की मशीन में बेल्ट ना तो अधिक ढीली हो ना अधिक कसी हुई, अन्यथा मशीन ठीक नहीं चलेगी। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अभी मैंने बताया था कि मशीन को ढक्कन से बंद करते समय हैंडल के पेंच को ढीला करना है, तो प्रस्तुत चित्र में यह दर्शाया गया है कि किस तरह मशीन को ढक कर रखते समय हैंडल के पेंच को ढीला करके रखना है।
सिलाई मशीन की सफाई। सिलाई मशीन या तो धूल मिट्टी से गंदी होती है या उसके भीतरी पुर्जों में कपड़े के रेशे इकट्ठे हो जाने से ये रेशे प्रायः छेदों में से छनकर दानों और शटल में जमा हो जाते हैं। यदि समय-समय पर उनकी सफाई ना की जाए तो मशीन भारी चलने लगती है, सुई टॉप करने लगती है और सुई टूटने का डर भी रहता है। इसके अलावा शटल में धागा फंस जाने से तो मशीन चलना बंद ही हो जाती है। मशीन में तेल जम जाए, रेशे भर जाएं और धूल भी जमा हो जाए तो वह जाम हो सकती है। अतः सफाई के लिए निम्न बातों पर ध्यान देना चाहिए। हर बार काम करने से पहले पूरी मशीन को कपड़े से अच्छी तरह पोंछकर साफ करें। काम समाप्त होने के बाद भी इसी तरह मशीन को साफ करने के बाद ढककर रखें ताकि सिया जाने वाला कपड़ा गंदा ना हो। भीतरी सफाई के लिए शटल रेस की सफाई, नीडल प्लेट और दानों की सफाई एवं फेस प्लेट की सफाई मुख्य है। सिलाई मशीन की सफाई। सिलाई मशीन की सफाई के अंतर्गत मुख्य रूप से हम तीन भागों की सफाई को देखेंगे। पहला है शटल रेस की सफाई, नीडल प्लेट और दानों की सफाई, फिर है फेस प्लेट की सफाई। शटल रेस की सफाई। अब हम देखेंगे कि शटल रेस की सफाई किस तरह से होती है। सुई को ऊंचा उठाएं। यदि पैरों वाली सिलाई मशीन हो तो बेल्ट उतार लें और मशीन को पीछे झुकाएं। फिर शटल के दोनों बड़े पेंच खोलें। शटल रेस बॉडी को बाएं हाथ में थामकर दाएं हाथ की तीन उंगलियों से शटल को नीचे की ओर घुमाएं। यहाँ से शटल बाहर निकल आएगी। इसके तीन भाग होते हैं। पहला है शटल रेस होल्डर, दूसरा है बॉडी और तीसरा है शटल बॉक्स का स्प्रिंग, जिसे आगे चित्र में दिखाने का प्रयास किया गया है। इस स्प्रिंग के ऊपर वाले पेंच को खोलने से यह तीन भाग अलग किए जा सकेंगे। उन्हें अलग-अलग साफ कर लें। धागे, रेशे आदि निकालकर कपड़े से पोंछें, फिर उस क्रम में जोड़कर शटल रेस बॉडी के स्प्रिंग के ऊपर वाले पेंच को कस दें। अब शटल रेस बॉडी को वापस मशीन में फिट करते समय जरा सावधानी की ज़रूरत है। पहले सुई को सबसे ऊंचे स्थान पर रखकर ऊंचा उठाइए। अब शटल को शटल रेस की दाहिनी ओर घुमाकर रेस बॉडी को इस तरह फिट करें कि वह होल्डर में फिट बैठ जाए। अब धीरे से सुई को नीचे करके देख लें कि वह ठीक स्थान पर गिरती है और फ्लाईव्हील घुमाने पर सुई शटल में कहीं गड़ती तो नहीं। इस तरह शटल रेस बॉडी के ठीक जगह फिट हो जाने की तसल्ली होने पर फिर दोनों ओर के पेंच अच्छी तरह कस दें। शटल के भीतर की सफाई हो जाने पर मशीन हल्की चलने लगेगी।
इस चित्र में शटल रेस की सफ़ाई को दर्शाया गया है। किस तरह इसे निकाला जाता है एवं सफ़ाई करने के बाद फिट किया जाता है। नीडल प्लेट और दानों की सफ़ाई। दानों को कहीं कहीं पर दंदानों भी कहा जाता है। इस भाग की सफ़ाई करते समय स्लाइड प्लेट बाहर की ओर खिसकाकर नीडल प्लेट पर लगे दोनों पेच खोल लें। नीडल प्लेट हट जाने पर दानों के बीच फंसे रेशे, धागे आदि स्पष्ट दिखाई दे जाएँगे। उन्हें छोटे पेचकस से व मोटी सुई से निकाल लें। दानों और प्लेट को कपड़े से साफ़ करें। फिर नीडल प्लेट उसी जगह जमाकर दोनों पेच कस दें। फेस प्लेट की सफ़ाई। मशीन के माथे वाले भाग पर लगे पेंच को खोलकर फेस प्लेट उतार लें। भीतरी हिस्से में प्रेशर बार के आसपास कपड़ा घुमाकर सारे पुर्जे साफ़ कर लें। इसके बाद तेल देकर फेस प्लेट यथास्थान फिट करें व पेंच कस दें। तो इस तरह से हमने देखा सिलाई मशीन की सफ़ाई। तो आज के लिए इतना ही। अब मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगी। धन्यवाद। Thank you.